देश में कोरोना के Omicron Variant को लेकर डर का माहौल बना हुआ है। इस बीच नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार महाराष्ट्र में दो ओमिक्रॉन के मामले सामने आए हैं। इनमें से एक लातूर और एक पुणे से है और अब तक महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के 20 मामले सामने आ चुके हैं। आपको बता दें, इनमें से 9 ओमिक्रॉन मामले नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट के बाद डिस्चार्ज कर दिए गए हैं, जबकि आज जो है 9 मामले सामने आए हैं, उनमें लक्षण नहीं है। वहीं अगर आपको पुणे के संक्रमित मरीज की बात करें तो वहां पर उनतालीस साल की एक महिला ओमिक्रॉन से संक्रमित पाई गई है। लातूर में 33 साल का एक शख्स Omicron positive पाया गया है। इनका अभी अस्पताल में इलाज चल रहा है और इन दोनों मरीजों के तीन करीबी संपर्क को ट्रेस कर लिया गया है। सभी पूरी तरह से वैक्सीनेटेड हैं। ऐसे में आपको ये भी बता देते हैं कि महाराष्ट्र में अभी कितने कहां पर मामले ओमिक्रॉन के मिल चुके हैं। मुंबई में पांच मामले ओमिक्रॉन के मिल चुके हैं। पिंपरी चिंचवाड़ में दस, कल्याण डोंबिवली में एक, पुणे से दो, नागपुर में एक, लातूर में एक। तो महाराष्ट्र में एक दिन में अब कोरोना के 500 से ज्यादा नए मामले सामने आ रहे हैं और एक दिन में पांच लोगों ने संक्रमण के चलते अपनी जान भी गंवा दी। वहीं देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में एक दिन में 160 नए मामले सामने आने के बाद दो लोगों की जान चली गई। ऐसे में राज्य में हुई मौतों के बाद जान गंवाने वालों का आंकड़ा अब बढ़कर एक लाख इकतालीस हजार दो सौ चौसठ पहुंच चुका है। ऐसे में राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या भी 6000 से ज्यादा है। वहीं मुंबई में एक्टिव मरीजों की संख्या सत्रह सौ इक्यावन दर्ज की गई है। यानी मुंबई में एक बार फिर से ओमिक्रॉन का खतरा अब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है।